जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। डियर स्टूडेंट, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दे और इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले मिले। बात करने वाला हूं यहाँ पे मैं DIPLOMA ANIMAL HUSBANDRY ENTRACE TEST 2021 के स्टूडेंट के बारे में, डाहेट टेस्ट जिन भी स्टूडेंट ने दिया है उनके बारे में। अभी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा आप लोगों का जो है रिजल्ट यहाँ पे क्लियर कर चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पे क्या-क्या प्रोसेस करनी होगी, रिजल्ट आने के बाद की प्रोसेस क्या है उसके बारे में बात करने वाले हैं। बारी-बारी से सभी वीडियो बनाए, बनाया जाएगा आप लोगों के लिए। कट ऑफ क्या रहने वाली है, आप लोगों की कितनी कट ऑफ जाएगी, कितनी कट ऑफ में आप लोगों को कौन सा कॉलेज मिल जाएगा। Then यहाँ पे हम लोग बात करेंगे पेमेंट सीट और फ्री सीट के बारे में भी बात करेंगे और भी बहुत सारी बातें हैं, जैसे आप लोगों के रूल्स, कॉलेज में प्रवेश करने के बाद आप लोगों को कौन-कौन से रूल्स यहाँ पे अपनाने पड़ते हैं, कितनी आप लोगों को पेमेंट लगने वाली है, फीस कितनी लगने वाली है पूरे, आ, कोर्स करने तक के लिए, सभी की सभी बातें हम लोग जानेंगे। एक एक वीडियो आप लोगों के लिए अलग से लाया जाएगा। यहाँ पे अब बात करते हैं हम लोग, जैसे कि आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है, अब आगे आप लोगों की कौन सी प्रोसेस होगी। तो सबसे पहले बता दूं मैं आप लोगों को, आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया ENTRACE TEST, उसके बाद रिजल्ट आया आप लोगों का। अब आप लोगों की नेक्स्ट प्रोसेस होगी काउंसलिंग। क्या होगी? काउंसलिंग की होगी। और काउंसलिंग में यहाँ पे सभी स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे। काउंसलिंग में सभी स्टूडेंट यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। Then उसके बाद आप लोगों की एक मेरिट लिस्ट तैयार होगी। क्या मेरिट लिस्ट तैयार होगी? और इस मेरिट लिस्ट के अनुसार आप लोगों का जो है रैंक वाइज आप लोगों को क्या दिया जाएगा, अलॉटमेंट लेटर जाए, दिया जाएगा। जी हाँ, और जिस भी कैंडिडेट का अलॉटमेंट लेटर आएगा वही यहाँ पे कॉलेज में जाके एडमिशन ले सकता है। और काउंसलिंग कितने राउंड में होगी, कितने बार आप लोगों को मौका मिलेगा। तो सबसे पहले तो फर्स्ट काउंसलिंग आप लोगों की जो होगी उसमें सबसे पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोलेगा और इसमें सभी को पार्टिसिपेट करना है, चाहे कम से कम नंबर वाले स्टूडेंट हो, उन सभी को फर्स्ट काउंसलिंग में जो रजिस्ट्रेशन है उसमें सभी को पार्टिसिपेट करना है, ताकि आप लोग सेकेंड काउंसलिंग जो होगी उसमें भी पार्टिसिपेट कर सको, थर्ड काउंसलिंग, उसके बाद मॉप अप राउंड। इस प्रकार कम से कम चार प्रोसेस आप लोगों को चार बार मौका मिलता है। कितने बार? चार बार मौका मिलता है। तो बताऊंगा मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में कि कितने नंबर वाले यहाँ पे स्टूडेंट और कितनी प्रोसेस के बाद सिलेक्शन मिल जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से आप लोगों की पूरी की प्रोसेस होने वाली है। सबसे पहले सबसे पहले आप लोगों की काउंसलिंग होगी, उसके बाद आप लोगों का क्या मेरिट लिस्ट बनेगा, then उसके बाद आप लोगों का क्या होगा, मेरिट लिस्ट के बाद अलॉटमेंट लेटर आएगा। अलॉटमेंट लेटर में एक डेट दी जाएगी, इस डेट को आप लोगों को कॉलेज में उपस्थित होना है, ये भी वहाँ पे बताया जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, इस प्रकार से सारी की सारी प्रोसेस होगी। अब एक एक करके सभी वीडियो बना दूंगा मैं, अलग से कट ऑफ के बारे में अलग से, पेमेंट के बारे में अलग से, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिले। Thank you guys.